आज के इस एपिसोड में डिस्कस करेंगे Tata Steel स्टॉक के बारे में। क्या हमने कहा है उसको अगर आपने दिमाग में बिठा लिया तो इस स्टॉक में तो बिल्कुल आप लॉस नहीं करेंगे। 102 और 108 और 10 के आसपास का जो जोन है रेजिस्टेंस, और 102 से 4 का जोन जो है वो सपोर्ट। कल 2% के आसपास की तेजी दिखी, आज देखेंगे तो नियर अराउंड 1.5% के आसपास की गिरावट दिखी। जब तक ये 102 से लेकर के 110 के बीच में है ना, आपको रेजिस्टेंस के आसपास स्मॉल एसएल के साथ शॉर्ट और सपोर्ट के आसपास स्मॉल एसएल के साथ लॉन्ग करेंगे तभी प्रॉफिट कमा पाएंगे। मेजर ट्रेंड इस ब्रेक जो डाउन या ब्रेकआउट के बाद ही दिखेगा। एपिसोड को बढ़ाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों में शेयर करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन कर लें। मार्केट साइंटिस्ट प्रीमियम के नाम से जो टेलीग्राम है उसको ज्वाइन करेंगे, चाहे तो डिस्क्रिप्शन से करें या फिर टेलीग्राम में जाकर के सर्च करें, बिल्कुल हमने फ्री कर रखा है। जो भी अदर्स क्वेरी है व्हाट्सएप के थ्रू पूछें। यहाँ देखेंगे तो कुछ भी इंडिविजुअल इतना बड़ा न्यूज़ नहीं है जो इसके प्राइस को इम्पैक्ट कर सके, और हमेशा हमने कहा जो प्राइस के इम्पैक्ट वाले न्यूज़ होते हैं उसी को डिस्कस करता हूँ। न्यूज़ सभी ऐसे ही हैं। Tata Steel mining to install energy management solution to cut carbon footprint, ये एक बड़ी न्यूज़ है जो आपको समझना चाहिए। हालांकि इसका भी इम्पैक्ट आपको प्राइस पे नहीं दिखेगा, लेकिन ये एक सीक्रेट जो न्यूज़ रिवील होते हुए दिखी, सीक्रेट खबर बाहर आते हुए दिखी, और इसका इम्पैक्ट लॉन्ग रन में जरूर दिखेगा। इस चीज़ को आप ध्यान में रखेंगे। यहाँ डिलीवरी काफ़ी बेटर है, टेक्निकल ट्रेंड जो है वो मिक्सअप है, और इसीलिए हमने कहा कि 110 और 8 के आसपास सेलिंग प्रेशर और 102 और 4 के आसपास बाइंग प्रेशर, इसके कारण ये कंसोलिडेट जोन है। एक बार 110 को ब्रेकआउट होने दे तो 124, 135 और 150 तक के लेवल्स दिखेंगे। शॉर्ट टर्म ट्रेडर कॉशन बरते बिल्कुल।